हेलो नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल आपका स्वागत है। दोस्तों आगरा यूनिवर्सिटी के एलएलबी फर्स्ट ईयर के पेपर सेकंड और B LLB third year के paper second question paper MCQ important हम सोल्व करने वाले हैं आर्बिट्रेशन कंसिलिएशन, ठीक है, पेपर सेकंड Arbitration Consiliation, ठीक है। तो ये इसके हम एमसीक्यू क्वेश्चन करने वाले हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, मध्यस्थता अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे कब लागू हुआ है? दोस्तों यह संपूर्ण भारत में लागू हुआ है। क्या है? संपूर्ण भारत में लागू है। सेकंड क्वेश्चन है, मध्यस्थता और सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे कब कब लागू हुआ? दोस्तों ये 22 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे लागू हुआ, 22 अगस्त उन्नीस सौ छियानवे। सेकंड इसका आंसर है, शब्द मध्यस्थता को कौन सी धारा में परिभाषित किया गया है? मध्यस्थता को धारा दो ए में परिभाषित किया गया, दो ए में। मध्यस्थता समझौता को कौन सी कौन सी धारा में परिभाषित किया गया है? दो बी में, धारा दो बी में परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मध्यस्थता यहाँ पे शब्द आर्बिट्रल अवार्ड, आर्बिट्रल अवार्ड को कौन सी धारा में परिभाषित किया गया है? इसका आंसर है धारा दो सी में। कौन से? दो सी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल के तहत कौन सी धारा में परिभाषित किया गया? धारा दो डी में, ठीक है। कोर्ट को कौन सी धारा में परिभाषित किया गया है दोस्तों? इसका आंसर है दो ई में, दो ई में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जब तक पार्टियों द्वारा अन्यथा सहमति नहीं दी जाती है किसी भी लिखित संचार को प्राप्त माना जाता है यदि वह उपरोक्त सभी, मतलब यदि वह व्यक्तियों व्यक्तिगत रूप से प्राप्तकर्ता को दिया गया हो अपने व्यवसाय के स्थान पर या, ठीक है, डाक पता के द्वारा, सभी उपरोक्त सभी हो जाएगा इसका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्या मध्यस्थता और सुलह अधिनियम की धारा तीन किसी न्यायिक प्राधिकरण की कार्रवाई के संबंध में लिखित संचार पर लागू होती है? इसका आंसर है दोस्तों नहीं। क्या है? नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या कोई पक्ष मध्यस्थता और सुलह अधिनियम की धारा चार के तहत आपत्ति के अधिकार का त्याग कर सकता है? इसका आंसर है दोस्तों थ्री, इसका आंसर है दोनों ए और बी। जैसे मैं पढ़ के बताता हूँ, अगर किसी भी हिस्से का कोई प्रावधान जिसमें जिससे पक्ष अलग हो सके या मध्यस्थता समझौते के तहत किसी भी आवश्यकता का अनुपालन नहीं किया गया और फिर भी बिना किसी देरी के ऐसे गैर अनुपालन पर अपनी आपत्ति बताए बिना मध्यस्थता के साथ आगे बढ़ता है, यदि उस उद्देश्य का बताने के लिए समय सीमा प्रदान की जाती है तो उस अवधि के भीतर उस वस, उस वस्तु पर उसके अधिकार को माफ़ कर दिया गया है, ठीक है, ये माना गया है। तो इस तरीके से आपको धारा चार, जो धारा चार इंपॉर्टेंट है, ठीक है, जितने भी ये धाराएं करा रहा हूँ यही आपके एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है दोस्तों।
यहाँ पे केस पढ़ लेते हैं। निम्नलिखित में से सर्वोच्च न्यायालय के दृष्टिकोण से जब कोई मध्यस्थता समझौता होता है तो न्यायालय का हस्तक्षेप न्यूनतम होना चाहिए। जब भी कभी भी कोई भी मध्यस्थता समझौता होता है तो न्यायालय का हस्तक्षेप न्यूनतम होना चाहिए। इसका आंसर है सेकंड, पी आनंद गजपति राजू बनाम पीवीजी राजू, इसके केस में बताया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यस्थता समझौता के अंदर कौन सा अध्याय में बताया गया? अध्याय भी आते हैं, अध्याय सेकंड, अध्याय सेकंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यस्थता और सुलह अधिनियम की कौन सी धारा कहती है कि एक मध्यस्थता समझौता लिखित रूप में होगा? इसका आंसर है दोस्तों खंड सेवन, मतलब कि धारा सात। जो मध्यस्थता जो समझौता होता है वो हमेशा लिखित रूप में होता है, ठीक है, पार्टियों के बीच साइन होंगे। यहाँ पे लास्ट, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय ने के विचार में बताया गया केवल इसलिए कि एक वाणिज्य समझौते में एक मध्यस्थता खंड है जो अभियुक्त के खिलाफ आपराधिक मुकदमा चलाने से नहीं रोक सकता। यदि एक आपराधिक अपराध का गठन करने वाला एक अधिनियम भी पहले से ही बना दिया जाता है, यह प्रत्यक्ष। यह कौन से केस में बताया गया? यह एस एन पट, आ, पलटी पलनीटकर बनाम बिहार राज्य, ठीक है, फोर्थ इसका आंसर हो जाएगा। मध्यस्थ और सुलह अधिनियम की धारा आठ में क्या बताया गया? धारा आठ की भाषा है बोले स्थायी है, क्या है भाषा जो है उसमें स्थायी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने निम्नलिखित विचार दिए गए हैं कि धारा आठ का आठ की भाषा अनिवार्य है, इसलिए अदालत के लिए पार्टियों को उनकी मध्यस्थता के संदर्भ में मध्यस्थता के लिए संदर्भित करना अनिवार्य है। इसका आंसर है पी आनंद गजपति राजू बनाम पी वी जी राजू, ठीक है, सेकंड इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यस्थता अधिनियम सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे की धारा नौ के तहत अदालत कब अंतर उपाय दे सकती है? ये इसका आंसर है एक पक्ष मध्यस्थ कार्रवाई से पहले या उसके दौरान या मध्यस्थ निर्णय लेने के बाद किसी भी समय, लेकिन धारा 36 के अनुसार इसे लागू करने से पहले न्यायालय से आवेदन कर सकता है, न्यायालय से आवेदन कर सकता है। एक पहला इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस धारा के तहत एक पक्ष विकृत दिमाग वाले व्यक्ति के लिए अभिभावक की नियुक्ति के लिए आवेदन कर सकता है? इसका आंसर है सेक्शन नाइन ए, ठीक है, नाइन वन। नाबालिग के लिए अभिभावक की नियुक्ति के लिए एक पक्ष किस धारा के तहत आवेदन कर सकता है? नाइन वन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कितने सदस्यों को मध्यस्थ के रूप में नियुक्त किया जा सकता है? कितने सदस्यों को मध्यस्थ के रूप में नियुक्त किया जा सकता है? फोर्थ इसका आंसर है, पार्टियाँ मध्यस्थों की संख्या निर्धारित करने के लिए स्वतंत्र है।
बशर्ते ऐसी संख्या सम संख्या न हो, सम संख्या न हो, ठीक है, और संख्या में होगी। आगे बोला कितने समय के भीतर दो नियुक्त मध्यस्थों को तीसरा मध्यस्थ नियुक्त करना होगा? इसका आंसर है वन, उनकी नियुक्ति की तारीख से तीस दिनों के भीतर, नियुक्ति की तारीख से इन दो मध्यस्थों की नियुक्ति हो जाएगी, फिर उसके बाद तीसरा मध्यस्थ तीस दिनों के भीतर होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यस्थता और सुलह अधिनियम की धारा ग्यारह के तहत मुख्य न्यायाधीश की शक्तियां क्या है? प्रशासनिक शक्तियां क्या है? प्रशासनिक शक्तियां है। क्या भारत के मुख्य न्यायाधीश मध्यस्थता और सुलह अधिनियम की धारा ग्यारह के तहत न्यायालय या मध्यस्थ के रूप में कार्य करते हैं? कोर्ट के रूप में, क्या है? कोर्ट में। किस धारा के तहत पार्टी मध्यस्थ की नियुक्ति को चुनौती दे सकती है? धारा बारह, धारा बारह के तहत। किस आधार पर एक पक्ष मध्यस्थ की नियुक्ति को चुनौती दे सकता है? दोनों, ए और बी दोनों। जब परिस्थितियां मौजूद हो जो कि उसकी स्वतंत्रता या निष्पक्षता के बारे में उचित संदेह को जन्म देती है या उसके पा-, उसके पास पार्टियों द्वारा सहमत योग्यता नहीं हो, तो ए और बी दोनों के तहत वो मध्यस्थता को चुनौती दे सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन तय करेगा कि जिस मध्यस्थता को चुनौती दी गई है वह किसी भी शुल्क का हकदार है? जब की धारा उपधारा पाँच के तहत किए गए आवेदन पर मध्यस्थ पुरस्कार को रद्द किया जा सकता है। कौन तय करेगा? कोर्ट, कोर्ट तय करेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षेत्राधिकार किस अध्याय के तहत मध्यस्थ न्यायाधिकरणों की व्याख्या की गई है? अध्याय चार में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जब एक दलील, दलील, जब एक दलील की मध्यस्थ न्यायाधिकरण के पास अधिकार क्षेत्र नहीं है तो उठाया जा सकता है क्या? ये इसका आंसर है बचाव के बयान को प्रस्तुत करने के बिना नहीं। हालाँकि किसी पार्टी को केवल इस वजह से इस तरह की दलील देने से नहीं रोका जाएगा कि उनके मध्यस्थ नियुक्त किया है या उनकी नियुक्ति में भाग लिया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यस्थ सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे की धारा कौन सी धारा पार्टियों के समान व्यवहार को परिभाषित करती है? धारा अठारह, धारा अठारह बीस का आंसर है सेकंड। मध्यस्थता की जगह के बारे में कौन तय करता है? सी इसका आंसर है पक्षकार मध्यस्थता के स्थान पर सहमत होने के लिए स्वतंत्र है। मध्यस्थ की जगह के बारे में कौन तय करता है? ठीक है, वही पक्षकार तय करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यदि पक्षकार मध्यस्थता के किसी स्थान का उल्लेख नहीं करता है तो मध्यस्थता के स्थान के बारे में कौन निर्णय लेता है? यदि कोई पक्षकार मध्यस्थता के बारे में का स्थान बता नहीं पाता है या उल्लेख नहीं करता है तो उ-, तो उनका स्थान कौन निर्धारित करता है? ये इसका आंसर है पक्ष की सुविधा सहित मामले की परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए मध्यस्थ न्यायाधिकरण द्वारा मध्यस्थता का स्थान निर्धारित किया जाएगा, ठीक है। मध्यस्थ न्यायाधिकरण करती है, कौन करती है? मध्यस्थ न्यायाधिकरण।
आर्बिट्रेशन ट्रिब्यूनल। किस, किसी विशेष विवाद के संबंध में मध्यस्थता मूल्य निर्धारित, निर्धारण कब शुरू होता है? ए इसका आंसर है जब कब, जब तक पार्टियों द्वारा अन्यथा सहमति न हो। किसी विशेष विवाद के संबंध में मध्यस्थता की कार्रवाई उस तारीख से शुरू होती है जिस पर उस विवाद को मध्यस्थता के लिए संदर्भित करने का अनुरोध रेड रेस्पोंडेंट द्वारा प्राप्त होता है। ठीक है, रेस्पोंडेंट द्वारा प्राप्त हो जाता है, दोनों पार्टी, दोनों पार्टियों जब से ही चालू हो जाता है। मध्यस्थता की कार्रवाई में प्रयोग की जाने वाली भाषा के बारे में कौन से निर्णय, कौन निर्णय करेगा? सी इसका आंसर पक्षकार मध्यस्थ कार्रवाई में प्रयोग की जाने वाली भाषा पर सहमत होने के लिए स्वतंत्र है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि पक्षकार मध्यस्थ की कार्रवाई में प्रयोग की जाने वाली भाषा पर सहमत होने में विफल रहते हैं तो मध्यस्थ की कार्रवाई में उपयोग की जाने वाली भाषा का निर्णय कौन करेगा? दोस्तों इसका आंसर आरबी आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल। ठीक है, मध्यस्थ ट्रिब्यूनल जो होते हैं वे करेंगे। एक अंतर्राष्ट्रीय व्यापारिक मध्यस्थता में किस देश के कानून के नियमों का पालन किया जाएगा? ये इसका आंसर है मध्यस्थ न्यायाधिकरण विवाद के सार के लिए लागू द्वारा, लागू पक्षों द्वारा निर्दिष्ट कानूनों के नियमों द्वारा विवाद का फैसला करेगा। मध्यस्थ न्यायाधिकरण जो होते हैं वे विवाद के सारे सार के लिए लागू पक्षकारों द्वारा निर्दिष्ट कानून के नियमों के अनुसार विवाद का फैसला करेंगे। ठीक है, ये इसका आंसर है। विवाद का क्या हल होगा, होता है यदि मध्यस्थ कार्रवाई के दौरान पक्ष विवादों का निपटारा करते हैं? ए इसका आंसर है पहला। ठीक है, मध्यस्थ न्याय, मध्यस्थ न्यायाधिकरण कार्रवाई को समाप्त कर देगा और यदि पार्टियां, यदि पार्टियों द्वारा अनुरोध किया जाता है और मध्यस्थ न्यायाधिकरण द्वारा आपत्ति नहीं की जाती है तब एक मध्यस्थ पुरस्कार के रूप में बयान दर्ज करे। तो इस तरीके से यहाँ पे पहला इसका आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मध्यस्थ पंचाट का रूप और विषय वस्तु क्या होनी चाहिए? सी इसका आंसर है एक मध्यस्थ पुरस्कार लिखित में होगा और मध्यस्थ न्यायाधिकरण के सदस्यों द्वारा हस्ताक्षरित किया जाएगा। मध्यस्थ पंचाट उन कारणों का उल्लेख करेगा जिन पर यह आधारित है, जब तक कि सी इसका आंसर है दोनों पार्टियों ने सहमति व्यक्त की है कि कोई कारण नहीं बताया जाना चाहिए। यदि पुरस्कार, यदि पुरस्कार धारा 30 के तहत सहमत शर्तों पर एक मध्यस्थ पुरस्कार है तो ए और बी दोनों माना जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, मध्यस्थ अधिकरण किए जाने के बाद अपनाई जाने वाली प्रक्रिया क्या है? पहली ये इसका आंसर है, मध्यस्थ पुरस्कार की हस्ताक्षर प्रति प्रत्येक पक्ष को वितरित की जाएगी, मतलब एक एक कॉपी उनको दी जाएगी। जब मध्यस्थ हो जाएगा तो एक एक कॉपी दोनों को दी जाएगी, ठीक है। प्रति का मतलब कॉपी। एक आर्बिट्रल अवार्ड में प्रति वर्ष ब्याज दर का कितना प्रतिशत दिया जाता है? फोर्थ इसका आंसर अठारह परसेंट। कितना? अठारह परसेंट। ब्याज किस तारीख से देय होता है? ए इसका आंसर है पुरस्कार की तिथि से भुगतान की तिथि तक। मध्यस्थता की लागत कौन तय करेगा? आर्बिट्रल ट्रिब्यूनल, आर्बिटर ट्रिब्यूनल। जब तक पार्टियों द्वारा अन्यथा सहमति न दी जाती है कि मध्यस्थता पुरस्कार की प्राप्ति से कितने समय के भीतर कोई पार्टी किसी पुरस्कार के सुधार या व्याख्या के लिए आवेदन कर सकता है? इसका आंसर है तीस दिनों के अंदर। कितने? तीस दिनों के। फोर्टी फाइव है, यदि समझौते के लिए पक्ष की मृत्यु हो जाती है तो मध्यस्थ के अधिदेश पर क्या प्रभाव पड़ेगा? ये इसका आंसर है, एक मध्यस्थ के आदेश को किसी भी पक्ष की मृत्यु से समाप्त नहीं किया जाएगा जिसके द्वारा उसे नियुक्त किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, किस धारा ने विदेशी पुरस्कार को परिभाषित किया? धारा चौवालीस, धारा चौवालीस, खंड चौवालीस मतलब धारा चौवालीस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या पुरस्कार में होने वाली किसी भी गणना त्रुटि, गलतियां, लिपिकीय टाइपोग्राफिक त्रुटि, समान प्रकृति की किसी भी अन्य त्रुटियों को ठीक करने के लिए पार्टी को कोई नोटिस देने की आवश्यकता है? इसका आंसर है ए, नोटिस की आवश्यकता है। जी हाँ है। मध्यस्थता पुरस्कार को रद्द करने के लिए किस धारा के तहत आवेदन किया जा सकता है? धारा चौंतीस। कितने समय के भीतर न्यायाधिकरण धारा तैंतीस चार के तहत अनुरोध के अतिरिक्त पंचायत पुरस्कार करेगा? साठ दिनों के भीतर। कितने दिनों के? साठ दिनों के भीतर। लास्ट क्वेश्चन है, पुरस्कार में होने वाली किसी भी गणना त्रुटियों, किसी लिपिकीय या ट्रापिकीय त्रुटियों का समान प्रकृति के लिए जो नोटिस आवश्यक है। ठीक है, अभी क्वेश्चन हुआ था। तो दोस्तों ये एमसीक्यू के क्वेश्चन है, इसमें से बहुत सारे क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं। ठीक है, और भाई दोस्तों आप अगर आपको ये पीडीएफ आपको चाहिए तो Law Hindi baba टेलीग्राम को ज्वाइन करें, वहाँ पर मैं आपको सेंड कर दूंगा। ठीक है, तो आपको एमसीक्यू आपको आई हो आपको अच्छे लगे होंगे। ठीक है, तो उनको उतार लें, उनको तैयारी करते रहना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद, ओके बाय।